सारे गामा कारवा इस तौफे में हैं पांच हजार सुनेहरे गाने और कुछ यादे आंसे रशा सुष्वी बात किया करते थे लेकिन यह बात आपको चानकर रहानी होगी कि यह अभीनेता नहीं बनन चाहते थे अभिनेता जाते हैं अब मंबई आते में किसमत चमकी ने करना का जाते हैं और क सनफान भाटे आज इस एपिसोड में राजिनर कुमार साहब की जिन्दगी से जुड़ी आपके साथ बाटी जाएंगी और कुछ बैतरीन गाने साहब अचलिए ज़रा गानों की तरफ रुख करते हैं फिर आगे की किस्सा कोई सिर्फ और सिर्फ कारवा क्लासिक पर मेरा महबूब आया है हवा ओर अगनी गाओ मेरा महबूब आया है मेरा महबूब आया है ओ लाली पूल की महंदी लगा इन गोरे हाथों में उतर आए घटा का जल लगा इन प्यारी आखों में सितारों मांग भर जाओ मेरा महबूब आया है मेरा महबूब आया है बहारों पूल बरसाओ मेरा महबूब आया है मेरा महबूब आया है नजारों हर तरफ अपतान दो एक नूर की चादल बड़ा शर्मेला दिल पर है चला जाए ना शर्मा कर जरा तुम दिल को बहलाओ मेरा महबूब आया है मेरा महबूब आया है बहारों पूल बरसाओ मेरा महबूब आया है मेरा महबूब आया है सजाई है जवा कलियों ने अब ये सेज उलफत की इन्हें मालूम ता आयेगी एक दिन रुत मुहबथ की मेरा महबूब आया है मेरा महबूब आया है बहारों पूल बरसाओ मेरा महबूब आया है मेरा महबूब आया है दिल शाद था के फूल खिलेंगे बहार में मारा गया गरेब इसी इतबार में मुझे तेरी मुहबथ का सहारा मिल गया होता मुझे तेरी मुहबथ का सहारा मिल गया होता अगर तुमा नहीं आता कि आरा मिल गया होता मुझे तेरी मुहबथ का सहारा मिल गया होता अगर तुमा नहीं आता कि आरा मिल गया होता मुझे तेरी मुहबथ का सहारा मिल गया होता मुझे तेरी मुझे तेरी मेश करने व Barran मुझे तेरी मुझे तेरी मुझे तेरी मुझे ते कि वल कि आठा मे बोल कि नहीं तो इस गुल रिष्टामें नहीं तो इस गुल रिष्टामें कमें थे क्या नजारों की मेरी नजरों को भी कोई नजारा मिल गया होता अगर तुम्हा नहीं आता कि नारा मिल गया होता मुझे तेरी महबत का सहारा मिल गया होता खुशी से अपनी आखों को मैं अशकों से भिगो लेता मेरे बदले तु हस लेती तेरे बदले मैं रो लेता मुझे आखाश तेरा दर्द सारा मिल गया होता अगर तुम्हा नहीं आता कि नारा मिल गया होता मुझे तेरी महबत का सहारा मिल गया होता मिली है चाद नी जिनको ये उनकी अपनी पिसमत है मुझे अपने मुकदर से फकत इतनी शिवायत है मुझे तूटा हुआ कोई सितारा मिल गया होता अगर तूपार नहीं आता किनारा मिल गया होता मुझे तेरी मुहबत का सहारा मिल गया होता ये है कार्वा क्लासिक गौरफ शर्वास्तफ के साथ हैं आप और आज के इस एपिसोड में राजंदर कुमार जहाओ के गाने हम सुन रहे हैं और राजंदर कुमार तुली पूरा नाम और कुछ बड़ी निराली बात हैं इनकी जिंदगी से जुड़ी मैं आपके साथ बाठ रहा हूं कि पहले बात तो यह कि भाई ये दिल्ली से किस तरहां से मुंबई पहुंचे हाला कि इनका तालुक रहा उन्होंने तब दिल्ली का रुख किया और दिल्ली पहुंचे और हाला जो थे ठीक ही थे लेकिन जरा मुफलिसी का आलम भी था और राजंदर कुमार सहाब को एक घड़ी गिफ्ट करी गई थी कि भी ये घड़ी लो और इस घड़ी को अपने पास रखना सोच लिया कि चाय कुछ हो जाए मैं तो पहुंच जाओं का बंबई तो जमान में बंबई कहा जाता था अब मुंबई कहते हैं इन्होंने वो घड़ी जो इन्हें तोहफे में मिली थी वो पचास रुपे में बेश थी हाँ और फ्रंटियर मेल का टिकेट कि यह जो हैं वो फिल्मों में बतौर एक्टर नजर आएंगे हाँ हरनाम जिंग रवेल के साथ यह बतौर असेसिंट डिरेक्टर काम करते रहे कई फिल्मों में एक चोटा मोटा किरदार भी नवाया फिल्म जोगन में जिसमें दिलब कुमार साथ रहे और नर्गिस जी रहीं और उसके बाद एक गोयल साथ रहे बड़े जवर्दस प्रोडूसर उन्होंने फिल्म वचन बनाई और कहा कि राजिंदर मैं जानता हूं तुम बड़ अच्छा भी नेता हो तुम इस फिल्म में काम करो और वचन से फिर एक तरह से इनकी बताओर अक्टर शुरुआत हुई और तो कमाली काई काम किया पर इन्हें खुद इस बात पर अधवार नहीं होता था कि यह जुबली कुमार है एक बड़ा मज़दार किस्सा है कैसे इन्हें अहसास हुआ कि यह जुबली कुमार है वह मैं आपके साथ बातूँगा लेकिन उससे पहले जरा कुछ बेहतरीन गाने आरहा इन्तिदार कर रहे हैं जरा गानों के तरह रुख करते हैं सिर्फ और सिर्फ कार्वा क्लासिक पर आए पर दीरे दीरे बोल कोई सुना ले सुना ले कोई सुना ले सेज से कलिया चुना ले हम को किसी का डर नहीं कोई जोर जमानी पर नहीं धिर धिर बोल कोई सुना ले हम को किसी का डर नहीं कोई जोर जमानी पर नहीं धिर धिर बोल कोई सुना ले सुना ले कोई सुना ले कुछ कहले कुछ कर ले ये संसार हम प्रेमी हैं हम तो करेंगे प्यार कुछ कहले कुछ कर ले ये संसार हम प्रेमी हैं हम तो करेंगे प्यार कोई देख ले कोई जान ले कोई दोश हमारे सर नहीं कोई जोर जमानी पर नहीं धिर धिरे बल कोई सुनाने सुनाने कोई सुनाने धिरे धिरे बोल कोई सुन ना ले, सुन ना ले, कोई सुन ना ले बातों के बदले आखों से लोखा, वरना हम हो जाएं गरे बदना बातों के बदले आखों से लोखा, वरना हम हो जाएं गरे बदना ना दान तुम, अंजान तुम, लो मान तुम, बेमान तुम, यो चैन तुमे बलबर नहीं, कोई जोर जमानी पर नहीं धिर धिर बोल कोई सुन आने, सुन आने, कोई सुन आने धिर धिर बोल कोई सुन आने, सुन आने, कोई सुन आने विअसर कोई सोचसुन आने, विखलाद रिख़र करें तुम, आने, विखलाद अज़ सुन आने एक साल, तेरे बिन अब मेरा भी है यही हाल, एक एक दिन अब लगता है एक साल, तेरे बिन अब मेरा भी है यही हाल, आ प्यार कर, दुनिया से डर, मत दूर जा, मत पास आ, मैं शीशा हो पत्थर नहीं, कोई जोर जमानी पर नहीं धर धर बोल कोई सुनना ले हमको किसी का डर नहीं कोई जोर जमानी पर नहीं धिर धिर बोल कोई सुना ले कारवा क्लासिक रेडियो शो के एपिसोड्स को आप आफ लाइन भी कर सकते हैं ताकि आप इसे कभी भी कहीं भी सुन सकें और इंजॉई कर सकें मेरे मित्रे आजा तुझको पुकारे मेरे गीत रे मेरे मित्रे आजा तुझको पुकारे मेरे कीत रे मेरे मेरे गीत रे ओ मेरे मित्रवा नाम ना जानू तेरा देस ना जानू कैसे मैं भेजू संदेस ना जानू ये पूलों की ये जूलों की रुत ना जाए बीत्रे आजा तुझको पुकारे मेरे गीत रे मेरे गीत रे ओ मेरे मित्रवा तरसेगी कब तक प्यासी नजरिया तरसेगी कब तक प्यासी नजरिया बरसेगी कब मेरे आंगन बदरिया छोड़के आजा तोड़के आजा दुनिया की हर रीत रे आजा तुझको पुकारे मेरे गीत रे मेरे गीत रे ओ मेरे मित्रवा ये है कार्मा क्लासिक गौरफ शर्वास अब के साथ है आप और इस एपिसोड में राजिंदर कुमार साहब पर फिल्माए गाने हम सुन रहे हैं राजिंदर कुमार साहब एक बड़े अभीनेता तो बने ही लेकिन इनके साथ ताइटल जुड़ा जुबली कुमार वह भी बड़ा कमाल कर रहा है अच्छा इन्हें कभी एहसास नहीं हुआ कि यह जुबली कुमार है एक दिन इनकी बीवी ने इन्हें यह एहसास दिलाया किस्सा बड़ा मज़दार है जरा सुनाता हम आपको अब यह तमाम किस्से जो है बड़े अच्छे बड़े निराले वो गीत माला की च्छाओं में जो कलेक्शन है नामीन जायनी सहाब का जो की सारे कामा कार्मा का अटूट हिस्सा है उसमें भी सुनने को मिलते हैं और गुजरे वक्त के जो सुपरस्टार्स रहें उनके इंट्रव्यूस भी जो है उस पर भी आप गौर फरमाएं और अभी जो है मैं यह किस्सा आपको सना तो रहेंदर कुमार सहाब ने जुझला के काया कि कमाल करते हैं आप लोग यहां बैठे हुएं सिर्व ड्रोइंग रूम में बाते कर रहें को तरीका बहुत घूम कर आओ यह घर में घुसे रहते हैं तो इनकी जो शरीक्षा रही शुक्ल जी वह इन्हें प्यार से ना पप अच्छा बताओ कौन सी फिल्म देखो तो उनकी वाइफ ने कहा पापा जी आप जितनी फिल्में हैं वो तो मैं ट्रायल में देख लेती हूं जब फिल्मों को ट्रायल होता है और अभी इस वक्त हमारे इर्दगिर जितने पिक्चर हॉल है वहां पर सिर्फ और सिर्फ आप की फिल्में लगी है अब बताओ मैं वही फिल्में जब देख चुकी हूं वही दुबारा जाके देखू और वह भी अपने ही अपने ही पती की तब राजिंदर कुमार साब को ये बात जो है वो समझ में आए कि क्यों पब्लिक इने जुबली कुमार कहके पोकारती है हर तर और स्क्रिप्ट बहुत अची तरह चुना करते थे संगीत हमेशा एक एक गाना इनके ओपर बड़ा जवर्दस फिल्माया गया और बनाया गया इनके लिए और यही वजह रही कि राजिंदर कुमार एक लंबे अर्से तक सूपर स्टार्डम इनका परकरार रहा और आज की जो गाने हैं हम जरा इनका लुट पुठाएं सिर्फ और सिर्फ कारवा क्लासिक पर कौन है जो सपनों में आया कौन है जो दिल में समाया दो जुग गया आसमा भी इश्क मेरा रंग लाया कौन है जो सपनों में आया कौन है जो दिल में समाया दो जुग गया आसमा भी इश्क मेरा रंग लाया कौन होग क्याति कौन होग गाया ओडियाल जिन्दगी के हर इक मोड पे मैं गीत गाता चला जा रहा हूँ जिन्दगी के हर इक मोड पे मैं गीत गाता चला जा रहा हूँ वे खुदी का ये आलम न पूछो मन्जिलों से बढ़ा जा रहा हूँ कौन है जो सपनों में आया कौन है जो दिल में समाया लो जुक गया आसमा भी इश्क मेरा रंग लाया ओ प्रिया ओ प्रिया ओ प्रिया सच कहीं आज सारे दिशा है खुल कहीं आज चन्नत की राहें भुस्न जब से मेरा हो गया है मुझ पे पढ़ती है सब की निगाहें कौन है जो सपनों में आया कौन है जो दिल में समाया दो जुक गया आसमा भी इश्क मेरा रंग लाया ओ प्रिया ओ प्रिया जिस्म को माट आती है लेकिन रूह को माट आती नहीं है इश्क रोशन है रोशन रहेगा रोशनी इसकी जाती नहीं है कौन है जो सपनों में आया कौन है जो दिल में समाया दो जुक गया आसमा भी इश्क मेरा रंग लाया I hope you are enjoying the show इस एपिसोड को अपने friends और family के साथ share जरूर करें आय नर्ग से मस्ताना बस इतनी शिकायत है समझा हमें वेगाना बस इतनी शिकायत है बस इतने शिकायत है, फैनल किसे मस्ता न हर राह पर कतराए, हर मोड पर घबराए मुफेर लिया है तुमने, हम जब भी नजर आए मुफेर लिया है तुमने, हम जब भी नजर आए हम को नहीं पहचाना, बस इतनी शिकायत है बस इतनी शिकायत है, एनल किसे मस्ता न हो जाते हो पर हम भी, बन जाते हो हम दम भी ऐसा किये मैं खाना, शोला भी हो शब नम भी है खाली मेरा पहमाना, बस इतनी शिकायत है, बस इतनी शिकायत है, एनल किसे मस्ता न हर रंग कयामत है, हर धंग शरारत है दिल तोड के चल देना, ये हुसन की आदत है है आता नहीं बहलाना, बस इतनी शिकायत है, बस इतनी शिकायत है, एनल किसे मस्ता न बस इतनी शिकायत है, समझा हमें बेगाना, बस इतनी शिकायत है, एनल किसे मस्ता न ये है कारवा क्लासिक और गौरफ श्रवास्तव के साथ हैं, आप राजंदर कुमार सहाब पर फिल्माय गाने, आज हम सुन रहे हैं और राजंदर कुमार के ही जिंदगी से जुड़ी कुछ बड़ी अनुकी कहानिया आपके साथ बाटी जा रहे हैं, देगे साब, किसमत भ बिर्जु, राजंदर कुमार, रामू, नर्गिस जी ने प्यार से बिर्जु और रामू ही कहा करती थी, और आगे जाकर दत्सपा से नर्गिस जी की शादी हो जाएगी, और राजंदर कुमार इनके सम्धी बन जाएगी, किसमत बड़े आजब खेल खेलती है, अच्छा, ये तो मैंने आपके साथ बाटा ये बाटी ये बात कि राजिंदर कुमार साहब की शुरुवात जो हुई वो फिल्म जोगन से हुई एक तरह से अभी नहीं की उससे पहले तो एचेस रवेल साहब की असेसिंट है लेकिन एक फिल्म रही जिसमें ये नर्गिस जी के साथ शाय राज कपूर की वो फिल्म रही उसके लिए भी किसी हद तक दिल्प कुमार और नर्गिस जी जो रही वो जब्मेदार माने जाते हैं क्या हुआ कि एक फिल्म बनाई स्क्रिप्ट बगरा लिखी और राज कपूर सहाब ने दिल्प सहाब से नर्गिस जी से कहा कि आप लोग लोगों ने पहले फिल्म अंदाज में काम किया था हम तीनों ने इस फिल्म में भी काम करेंगे बड़ा अच्छा रहेगा पर कुछ अजीब बाते रहीं तिलिप साहब नहें हां भी करी और ना भी हो गई नर्गिश जी भी फिर उनकी शादी हो गई तब तक और राजकबूर सहाब से राजकपूर सहाब निया डिस्क्रिस किया और कहा कि देखो यह फिल्म ना मेरा बड़ा पुराना सपना कि इस फिल्म को मैं बनाऊं पर दिले यूसुफ तो काम करनी रहा है नर्गिस की भी शादी हो गई तो राजंदर कुमार सहाब में चलो स्क्रिप्ट के ऊपर ब काल है ना कहां राजंदर कुमार सहाब दूर दूर तक सीन में नहीं थे कि वह कभी फिल्म संगम में काम करेंगे और फिर अंत में इनहीं की वज़े से यह फिल्म जो है वह कंप्लीट हो पाए अनके गहरे दोस्त राजकपूर का सपना पूरा हो पाया है बड़ी जवर्दस कि जिन्दगी से जुड़ा लेकिन जड़ा पहले गानों का लुद्फ उठाते हैं फिर किस्ता गोई सिर्फ पर सिर्फ कारवा क्लासिक पर महरवा लेकूं हसीना लेकूं याद रवा लेकूं हैरान हूं के आपकूं इस खत में क्या लेकूं ये मेरा पेम पत्र पढ़कर के तुम नाराज ना हो ना के तुम मेरी जिन्दगी हो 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 तुझे मैं जान्द कहता था मगर उसमें भी दाग है तुझे सुरज मैं कहता था मगर उसमें भी आग है तुझे इतना ही कहता हूँ के मुझे को तुम से प्यार है तुम से प्यार है ये मेरा पेम पत्र पढ़ कर के तुम नाराज ना हो ना के तुम मेरी बंद भी हो के तुम मेरी बंद भी हो तुझे गंगा मैं समझूंगा तुझे जमना मैं समझूंगा तु दिल के पास है इतनी तुझे अपना है मैं समझूंगा अगर मर जो रूह बटतेगी तेरे इंतदार में ये मेरा पेम पत्र पढ़ कर के तुम मेरी जिन्द भी हो ये मेरा पेम पत्र पढ़ कर के तुम मेरी जिन्द भी हो के तुम मेरी बंद भी हो आज के शो के सभी गाने आप सारे गामा कारवां से सुन रहे हैं सारे गामा कारवां इस तोफे में हैं पांच हजार सुनहरे गाने और कुछ यादें तुम मन्ना तुही नजारों में नजारों में तुही तो मेरा नील जगर है प्यार से रोशन आखटाएं और घटा के रूप में तु है कांधे पे मेरे सर को जुकाएं मुझे पे लटे भी तुदाएं मिना प्यार में तु है ये बहार में तु तुही नजरों में जाने तमंद चांच तुही नजारों में नजारों में मन्जिल मेरे दिल की बही है साया जहां दिल दार है तेरा परबत परबत तेरी मा है गुल्शन गुल्शन प्याह तेरा मेह कह आचर मेरा मेरा प्यार मी तु है ये बहार भी तु है तुही नजरों में जानी चमन रा मुझी नजरों में नजरों में जागी नजर का खाब है जैपे देख मिलन आदिन ये सुहारा आँख तो तेरे जल्बों में गुम है देखू तुझे या देखू जमाना मेरा प्यार भी तु है ये बहार भी तु है तुही नजरों में जानी तुमन रा तुही नजरों में नजरों में जो कि आके जाकर बहुत बड़े विलेन बने शुरवात तो इन्होंने बतार ही रही करी थी जिनने सारा शहर आज भी लायन के नाम से जानता है चाहित ऐसला मोट पर आग़ी अपने करियर के जहां पर आपि पूरी तरह से हीरो थे और नहीं पूरी तरह से हीरो के दोस्त का रोल कर रहे थे कुछ अलग अजब बाते हो रही थी और ब्लाक इन वाइट सिनेमा से कलर्ट सिनेमा की तरफ हम बढ़ रहे थे ऐसे में राजिंदर कुमार सहाब ने अजीत साह को समझाया और कहा देखिए आप दो-चार साल और मैक्सिमम बतौर हीरो नजर आजाएंगी है ना फिल्म में कुछ खास करनी रही है आप मेरा मश्वरा माने आप बतौर विलन नजर आए फिल्म मैं तो हीरो मैं विलन के नहीं राजिंदर कुमार सहाब ने बड़ी इनिस समझाया और कहा कि आप विलन आएं और आपकी इ आए फिल्म इंडस्ट्री में शैलिंद्र सिंग साया वो की वो एफ्टी आए से अपना एक्टिंग का कोर्स करके आये और बतौर सिंगर बहुत बड़े सिंगर और सुपरस्टार बन गए थे विल्म बड़े इनके काने मकबूल हुए थे तो एक दिन राजिंदर कुमार ज नई लड़की चाहिए तो आजा उस फिल्म में काम कर ले तो शैलिंद्र सिंग सामने का ठीक जी कर ले तो इस तरह से उनके एक्टिंग के शुरुवात भी और राकेश रोशन बहुत बड़े फिल्म डिरेक्टर और प्रोडूसर बने उन्हें भी राजिंदर कुमार साहब ने कहा था कि चंता मत करो तुम्हारा भी करियर बनेगा और कई जगा पर उनकी मुलाखात जो है इन्होंने करवाई कि किसी तरह से उनका करियर आके बढ़ सके बतौर हीरो को कि उससे पहले तो वह प्रेड़क्शन असिस्टेंट और असिसेंट डिरेक्टर कई काम किया करत कि इनके व्यक्तित से चुड़ी हुए राजंदर कुमार साहब कि सिर्फ अपने लिए ही नहीं अपने एर्दगर्द जो और कलाकार है उनको भी एकदम सही सलह देनी तो इस तरह से और भी कलाकार आए फिल्म इंडस्ट्री में मतलब अलग-अलग डिपार्टमेंट से बड अधिसार गानों को नाया तोफा है उनमें से इन गानों को हमने चुना है तो चुनेंदा गाने जो है इन पर भी हम जड़ा नदर डालते हैं आपसे होती है मुलाकात बहुत जल्द सिर्फ और सिर्फ कारवां क्लासिक पर मेरे महबूब तुझे मेरे महाबत की कसम मेरे महबूब तुझे मेरे महाबत की कसम फिर मुझे नर्ग सी आँखों का सहारा दे दे मेरा खोया हुआ रंगीन नजारा दे दे मेरे महबूब तुझे मेरे महाबत की कसम भूल सकते नहीं आँखें वो सुहाना मनजर जब तेरा हुस्न मेरे इश्क से तकराया था और फिर राह में बिखरे थे हजारों नगमें मैं वो नगमें तेरी आवाज को दे आया था साजे दिल को उनी गीतों का सहारा दे दे मेरा खोया हुआ रंगीन नजारा आते दे मेरे महबूब तुझे मेरी मुहबत की पसं याद है मुझ को मेरी उम्र की पहली वो घड़ी तेरी आँखों से कोई जांपिया था मने मेरी रग रग में कोई बर्क सी लहराई थी जब तेरे मरमर हाथों को छुआ था मने आ मुझे फिर उन्ही हाथों का सहारा दे दे मेरा खोया हुआ रंगीन नजारा दे दे मेरे महबूब तुझे मेरी मुहबत की कसं मैंने एक बार तेरी एक जलक देखी है मेरी हसरत है के मैं फिर तेरा दीदा करूं तेरे साए को समझ कर मैं हांसी ताज महल चांदनी रात में नजरों से तुझे प्यार करूं अपनी महकी हुई जुलफों का सहारा दे दे मेरा खोया हुआ रंगीन नजारा दे दे मेरे महबूब तुझे मेरे मुहाबत की पसं दोंडता हूँ तुझे हर राह में हर महफिल में ठग गए है मेरे मजबूर तमना के कदम आज का दिन मेरी उमीद का है आखरी दिन कल ना जाने मैं कहा और कहा तु हो सनम दो घड़ी अपनी निगाहों का सहारा दे दे मेरा खोया हुआ रंगीन नजारा दे दे मेरे महबूब तुझे मेरी मुहबत की पैसम सामने आके जरा परदा उठा दे रुख से एक यही मेरा इलाज गम तनहाई है तेरी फुरकत ने परेशान किया है मुझे को अब तो मिल जाके मेरी जान पे बन आई है दिल को भूली हुई यादों का सहारा दे दे मेरा खोया हुआ रंगीन नजारा दे दे मेरे महबूब तुझे मेरी महाबा की कसम मेरे महबूब तुझे एक नाम एक दिन ये तु मेरे सपनों की रानी बनेगी एक ना एक दिन ये कहानी बनेगी तु मेरे सपनों की रानी बनेगी मेरे सपनों की रानी बनेगी एक ना एक दिन ये कहानी बनेगी तु मेरे सपनों की रानी बनेगी एक ना एक दिन ये कहानी बनेगी तु मेरे सपनों की रानी बनेगी तु मेरे सपनों की रानी बनेगी चैन लूटा है नीद लूटी है ऐसे मौसम में हमसे रूठी है ये तेरे हाथों की अंगूठी तेम की पहली निशानी बनेगी एक ना एक दिन ये कहानी बनेगी तु मेरे सपनों की रानी बनेगी ये बनेगी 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 गुसा तु भूल जाएगी तेरे होंटों पे हसी आएगी ये आज हो या कल हो ये होगा ये बेरुखी महरवानी बनेगी एक ना एक दिन ये कहानी बनेगी तु मेरे सपनों की रानी बनेगी लाज आती है बाद में गोरी मान जाती है योही पहले तो लाज आती है बाद में गोरी मान जाती है तेरा मेरा नया नया मिलन है ये मुला दात पुरानी बनेगी तिकना एक दिन ये कहानी बनेगी तु मेरे सपनों की रानी बनेगी मैं तेरा दिवान बनेगा रानी तु मेरे दिवानी बनेगी तिकना एक दिन ये कहानी बनेगी तु मेरे सपनों की रानी बनेगी तिकना एक दिन ये कहानी बनेगी तु मेरे सपनों की रानी बनेगी कैसा लगा आपको ये शो प्लीज कमेंट सेक्शन में हमें ज़रूर बताएं हर हफते हम कारवा क्लासिक रेडियो शो का एक नया एपिसोट लेकर आते हैं और सारे गमा म्यूजिक चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन को आन भी कर लीजिए ताकि कोई भी एपिसोट मिस ना हो